एक और जहां पे आ, किसानों ने कमेटी बना दी है, एसकेएम ने कमेटी बना दी है, अब वो कमेटी सरकार से डायलॉग करेगी और कोशिश करेगी कि जल्द से जल्द ये पूरा मसला सुलझाया जा सके। वहीं दूसरी ओर राकेश टिकैत आज सुबह एक ट्वीट करते हैं। ट्वीट करके लोगों को ये बताने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने पहले भी आगाह किया था कि जो पब्लिक सेक्टर के बैंक हैं उनको प्राइवेट करने जा रही है सरकार और 6 दिसंबर को सरकार एक ऐसे ही बिल पार्लियामेंट में पेश करने जा रही है। सर, आपके जो आपने जो ये ट्वीट किया इसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। कई लोग ये कह रहे हैं कि राकेश टिकैत जो गोल पोस्ट है वो बदल रहे हैं। पहले उनकी डिमांड थी काले कानून, वो पूरे हो गए। फिर उनकी डिमांड हुई एमएसपी और बिजली और जो कि, किसानों पे के और मुद्दे हैं उसके लिए कमेटी बन गई। अब राकेश टिकैत ने नया मुद्दा चुना है, वो है कि जो सरकार पब्लिक सेक्टर बैंक को प्राइवेटाइज करने जा रही है, अब उसका वो इशू बनाना चाह रहे हैं। और आपने शायद ट्वीट में ये भी लिखा है कि इसको लेके एक आंदोलन की जरूरत है इसके विरोध में।
अच्छा, कोई देश में कोई घटना घटित हो रही, बैन लग गया क्या देश में कि कोई बात कह नहीं सकता, कोई चीज घटना घटित हो रही देख रहे तो उसको कह नहीं सकते?
बिल्कुल कह सकते हैं, लेकिन आप कहते हैं तो उसके कई अर्थ निकलते हैं।
क्या अर्थ निकले भाई? हम भी तो आदमी है, बैंक निजीकरण में जाएंगे तो हमें भी नुकसान है। हाँ भाई जा रहे हैं हम तो बता
तो क्या यही आंदोलन कंटिन्यू हो गया, नए आंदोलन? हाँ
नहीं नहीं, ऐसा ये कोई आंदोलन कंटिन्यू हो रहा, वे तो उनके लोग आते रहते हैं, पूरे उनके लोग बैंक वाले।
ठीक है साहब, ये ये मैं आपसे बहुत सीरियसली सवाल पूछ रहा हूँ, एक थोड़ी सी क्लैरिटी चाहिए, इसलिए चाहिए क्योंकि कल भी मैंने आपका इंटरव्यू किया था। आप एक कमेटी बन गई है और मसलों के लिए, काले कानून वापस हो चुके हैं, अब कमेटी सरकार से बात करेगी, जो भी हल होगा उस हिसाब से आगे का एक्शन के। क्योंकि आपने ट्वीट किया, आपके ऑफिशियल हैंडल से ट्वीट आया, तो सब ये सोच रहे हैं कि क्या राकेश टिकैत इसी आंदोलन का आधार लेके प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ भी आगे लड़ाई लड़ेंगे?
हाँ ना ना ना, ये आंदोलन यहाँ से नहीं जा रहा।
यहाँ से नहीं। तो ये ट्वीट, ट्वीट कैसे आया राकेश?
क्यों नहीं आया भाई ट्वीट? कोई घटना हो रही, बिल लेकर आ रही सरकार, लेकर आ रही बिल, तो तो बता ना भाई, इस तरह के बहुत से बिल है जो सरकार लेकर आ रही। अब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री सारी बिकेगी, बहुत साफ सुथरी तरीके से बेच दी, श्रम कानून बंद खत्म कर दिए, वे कोई अपनी यूनियन नहीं बना सकते, कोई वो नहीं बना सकते। धीरे धीरे प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, तो उससे बेरोजगारी फैलती है।